प्रुदय कमलमध्य राजितं निर्विकल्पं सद सद खिल भेदाती तमेक स्वरूपं प्रकृति विकृति शून्यं नित्यमानंद रूपं प्रकृति विकृति शून्यं नित्यमानंद रूपं विमलपरमहंसं रामक्रिष्णम् भजामह विमलपरमहंसं रामक्रिष्णम् भजामह परिषिष्टम् प्रथमम् केशव सेनेन साकं दक्षिनेश्वरे मनमोहनस्य ग्रिहेच एकाशी त्युत्तर अस्तादश शततमवर्शस्य जनवरी मासस्य प्रथमह दिनांकह शनिवासरह केशव सेनेन दक्षिनेश्वरागमनम अध्य ब्राम्ह समाजस्य मुख्यस्थः केशव चंद्रसेनह परमहं सस्य दर्षनम् प्राप्तुम् नुकया दक्षिनेश्वरम आगच्छति परमहं सेनसाकं प्रकोष्थे बहवः ब्राम्ह समाजीयाह प्रतापत्रैलोक्य जयगोपालादयह संति केशव सेनम् प्रतीक्षमानाह ते उच्षुकतया दक्षिनाम दिशम् प्रती एव पश्यंत संति परमहं सस्य प्रकोष्थे राम मनमोह नादयह परमहं सभक्ताह अपी उपविष्टाह संति प्रकोष्थे किमकिमपी जल्पनं प्रचलदस्ति ततु केशव सेनस्य आगमन पर्यंतं प्राचलतु संप्रती केशव सेनह परमहं सस्य प्रकोष्थम प्रविष्थवान सह द्वे बिल्व फले एकं पुष्प गुच्छम्च आनीत वानस्ति सह तानी श्री रामकृष्णस्य समीपे स्थाप इत्वा तस्य पादवुस प्रिष्थवा नमस्कृतवान सहसा परमहं सह तस्मय प्रणामं कृतवान इदानीम परमहं सह आनंदेन हसन केशवसेनेन साकं वदन्नस्ति केशवसेनेन साकं परमहं सस्य संलापह श्री रामकृष्णह तवकृते वयं उत्कंठिताह आस्म सुलभतया गोविंदस्य दर्शनम् प्राप्तुम् नशक्यते क्रिष्णलीला नाटके नारदह ब्रिंदावनम् प्रविष्य व्याकुलहृदयेन प्राण एगोविंद ममजीवन इती यदा प्रार्थयती तदा श्री कृष्णह गोपालैहि साकं रंगमंटपं प्रविषती यत। तथ त्वया दृष्टं स्यात। व्याकुलता नास्ति चेत भगवद्दर्शनम् न लभ्यते। अजिए प्राइब करने दॵया मतमव स्या दॉष्टं करता इती यत ल्यात। झाल झाल